Hello friends, welcome to my Study Fit Of Physical Education channel. दोस्तों, डेली बेसिस से मैं आपको प्रैक्टिस करा रही हूँ। प्रैक्टिस नंबर 6 है और मध्य प्रदेश वर्ग 2 UPTGTPGT 2024-25 and UPLTGREAD and Rajasthan PTI सभी के अभ्यर्थी डेली बेसिस से प्रैक्टिस कर सकते हैं। एंड थ्योरी सेशन देखने के लिए आप चैनल की Playlist में जाइए, सभी चीज़ों का Playlist बना हुआ है और मैंने थ्योरी सेशन डिटेल में पढ़ाया हुआ है। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर 1 है, वृद्धि एवं विकास की 12 से 18 वर्ष की अवधि को कहते हैं। The period of growth and development from 12 to 18 years is called. तो इस अवधि को हम कहते हैं किशोरावस्था यानी कि एडोलेसेंस। जबकि प्यूबर्टी ईयर किसे कहते हैं? जो हमारे अंतिम बाल्यावस्था होता है, लेटरल चाइल्डहुड, 9 से 13-14 वर्ष के जो उम्र होता है उसको प्यूबर्टी कहते, कहा जाता है। और किशोरावस्था जो 12 से 18 वर्ष या 13-14 से 18-19 साल की जो उम्र होता है उसे टीन एज भी कहा जाता है। और परिपक्व भी लैटिन भाषा में कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 2 है, बैटन का प्रयोग किस खेल में होता है? In which sport is baton used? तो दोस्तों आप सबको पता है यह रिले रेस में होता है। बैटन का प्रयोग रिले रेस में होता है। बैटन एक खोखली नली का बना होता है। इसकी लंबाई 30 सेंटीमीटर और परिधि 12 सेंटीमीटर। इसका भार 50 ग्राम का होता है। जो दोस्तों बैटन एक्सचेंज जोन जो होता है, जो स्क्रेच लाइन 100 मीटर का होता है, उसके 10 मीटर आगे या 10 मीटर पीछे जो है, यानी 20 मीटर का बैटन एक्सचेंज जोन होता है। और रिले रेस के अंतिम धावक को एंकर रनर कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 3 है, वॉलीबॉल में स्थानापन्न खिलाड़ी कितने होते हैं? How many substitute players are three in there in volleyball? तो दोस्तों आप सबको पता है कि वॉलीबॉल में कुल 12 खिलाड़ी होते हैं, जिसमें 6 खेलते हैं और 6 स्थानापन्न यानी सब्स्टिट्यूट होते हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा छः। कितने स्थानापन्न होते हैं? छः स्थानापन्न खिलाड़ी होते हैं। जैसे कि आप सब जानते हैं कि वॉलीबॉल खेल का आविष्कार अठारह सौ पंचानवे में अमेरिका में हुआ था और प्रत्येक टीम में छः खिलाड़ी होते हैं, स्थानापन्न छः होते हैं। और वॉलीबॉल में सात अधिकारी होते हैं और वॉलीबॉल में छह प्रकार का सर्विस होता है। क्वेश्चन नंबर फोर है, अभिनव बिंद्रा किस खेल से संबंधित है? Abhinav Bindra is related to which sports? आप सबको पता है एक जो है शूटिंग यानी कि निशानेबाजी से रिलेटेड हैं। इन्होंने ही 2008 बीजिंग ओलंपिक में 10 मीटर एयर राइफल में का स्वर्ण पदक जीता था। सबसे पहले व्यक्तिगत स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले हैं अभिनव बिंद्रा 2008 बीजिंग ओलंपिक में। क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्न में से कौन एस्कॉर्बिक अम्ल का सबसे बढ़िया स्रोत है? Which of the following is the best source of ascorbic acid? तो दोस्तों एस्कॉर्बिक एसिड विटामिन सी का वैज्ञानिक नाम है, यानी विटामिन सी का सबसे बढ़िया स्रोत कौन सा है? तो ये जो ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों, इन सभी में विटामिन सी पाया जाता है, आंवला, अमरूद, नींबू, टमाटर, बट सबसे ज़्यादा किसमें पाया जाता है? तो आंवला में, ठीक है, आंवला में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। विटामिन सी जो है जल में घुलनशील होता है या तीव्र ताप पर यानी तेज ताप पर उबालने पर नष्ट हो जाता है। अब विटामिन सी जो है ऐसा है जो शरीर में संचय नहीं किया जा सकता, इसलिए प्रतिदिन भोजन में प्रयोग करना चाहिए विटामिन सी को। इसकी कमी से स्कर्वी हो जाता है। आंवला, नींबू, टमाटर, अमरूद सभी के इसके स्रोत हैं, बट आंवला जो है सबसे बेस्ट स्रोत है, सबसे ज़्यादा पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, इनमें से सबसे सस्ता खेल कौन है? Which of the following is cheapest sports? दोस्तों कबड्डी है, क्योंकि इसमें कुछ भी नहीं करना पड़ता है, किसी इक्विपमेंट की जरूरत नहीं होती है, बस ग्राउंड में आप ग्राउंड बनाइए और शुरू हो जाइए। क्वेश्चन नंबर सेवन है, वर्ष 2016 के ग्रीष्म ओलंपिक रियो का शुभंकर क्या था? The mascot of Rio twenty two thousand sixteen summer Olympic was. तो दोस्तों 2016 जो रियो ओलंपिक था उसका जो शुभंकर था वो था विनीसियस, ठीक है। और 2020 टोक्यो ओलंपिक का था मिराई तोवा।
तो यहाँ भी आपको देखना है 2016 रियो ओलंपिक का जो शुभंकर था मस्कट विनीसियस था और मोटो था लिव योर पैशन, यानी अपने मनोवेग से जिए। एंड दोस्तों 2020 जो टोक्यो ओलंपिक था उसका मस्कट शुभंकर था विनीसियस, सॉरी सॉरी दोस्तों मिराइतोवा। 2020 का क्या था शुभंकर? मिराइतोवा। एंड 2020 का मोटो था united by emotion, united by emotion. And 2024 जो पेरिस ओलंपिक है इसका शुभंकर यानी मस्कट है ओलंपिक फ्रीज और इसका आदर्शवाक मोटो है 2024 पेरिस ओलंपिक का गेम्स वाइड ओपन, यानी अकेले हम तेजी से आगे बढ़ते हैं लेकिन साथ मिलकर हम आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है, कितनी रीजनल समितियां द्वारा National Council of Teacher Education कार्य करता है? National Council of Teacher Education functions through how many regional committee? तो दोस्तों यह NCTE National Council of Teacher Education यानी कि सारी राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद जो है, इसकी जो स्थापना हुआ था सत्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को किया गया था। इसका उत्तरदायित्व भारतीय शिक्षा प्रणाली को मानक प्रक्रियाओं एवं धाराओं की स्थापना तथा निरीक्षण करना है। इसमें चार क्षेत्रीय समितियां हैं, पूर्वी, पश्चिमी, उत्तरी एवं दक्षिणी। तो यहाँ पे फोर आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, लोना पुरस्कार किस खेल में प्रदान किया जाता है? तो Lona award is given in which sports? तो आप सबको पता है ये कबड्डी में दिया जाता है दोस्तों। अपोनेंट टीम जो है विरोधी टीम के सभी खिलाड़ियों को आउट कर देने पर अपोजिट टीम को दो अंक का लोना मिलता है। लोना में दो अंक मिलता है और बोनस में एक अंक मिलता है। जब छह खिलाड़ी ग्राउंड में रहेंगे तभी बोनस अंक मिलता है, बोनस लाइन पार करने पर। क्वेश्चन नंबर दस है, खेलों को हम कैसे, खेलों में हम कैसे घायल हो जाते हैं? How do we get injured in sports? तो दोस्तों कुछ कभी-कभी जो है खेलों का नियम न पालन करने से, not following rules of sports, हम घायल हो जाते हैं।
क्वेश्चन नंबर इलेवन है, जब एक व्यक्ति वर्तमान सामाजिक मापदंडों को अपनाने के लिए अपने व्यवहार अथवा अभिवृत्ति में बदलाव लाता है तो उसे हम क्या कहते हैं? When a person change his behavior or attitude to adopt the current social norms, what is, is it called? तो दोस्तों उसे हम कहते हैं अनुरूपता। क्या कहते हैं? कन्फॉर्मिटी यानी कि अनुरूपता। ठीक है, लेकिन जब दूसरे व्यक्ति की आज्ञा पालन को कोई व्यक्ति तुरंत तैयार हो जाता है उसको अनुपालन कहते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बारह है कि पहले आईसीसी ट्वेंटी ट्वेंटी विश्व कप क्रिकेट प्रतियोगिता किस वर्ष खेली गई थी? तो दोस्तों यह पहली बार खेली गई थी 2007 में दक्षिण अफ्रीका में। यहाँ पे 2007 ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्न में से कौन सी प्रशिक्षण विधि कार्य एवं विश्राम के प्राकृतिक तारतम्य पर कार्य करती है? Which of the following training method works on the natural sequence of work and rest? Work and rest जहाँ भी शब्द आएगा वहाँ आपका हो जाएगा इंटरवल ट्रेनिंग मेथड यानी कि अंतराल प्रशिक्षण विधि। जैसा कि आप जानते हैं इंटरवल ट्रेनिंग मेथड की खोज 1920 में रिंडले व गर्चरल विकिला ने किया था। सहनशीलता व गति सहनशीलता को विकसित करती है। इसको टेरेस प्रशिक्षण भी कहा जाता है। इसको, इस विधि को रेस्ट एंड कैफोर्ड आराम और विश्राम विधि भी कहा जाता है। यह सहनशीलता डेवलप करने की सबसे अच्छा विधि है और इसमें जो है अनकम्प्लीट रिकवरी दिया जाता है दो रि-, दो रिपीटेशन के मध्य। जैसे ही अभ्यास जो है के दौरान हमारा हार्ट रेट 180 प्रति मिनट पहुंच जाता है तो अधूरी क्षतिपूर्ति के अनुसार जब हृदय गति तो 180 पहुंचती है हम कार्य को रोक देते हैं और अधूरी क्षतिपूर्ति के आधार पर जैसे ही हमारा हृदय गति 120 से 140 पहुंचता है पुनः हम अभ्यास को शुरू कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है, शारीरिक शिक्षा शिक्षण के किस साधन द्वारा कल्पना शक्ति का विकास होता है? तो दोस्तों कभी-कभी आप देखते हैं किसी चीज़ को देखकर, किसी चीज़ का मॉडल देखकर आप उसकी कल्पना करते हैं, तो मॉडल आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, अंजू बॉबी जॉर्ज किस खेल से संबंधित है? Anju Bobby George is related to which game?
तो दोस्तों अंजू बॉबी जॉर्ज एथलेटिक्स से संबंधित है। एथलेटिक्स के किस इवेंट में? यह लॉन्ग जंप में से रिलेटेड हैं। इनको विश्व एथलेटिक्स में कई पदक जीतने वाली भारत की पहली एथलीट बनने का श्रेय प्राप्त है अंजू बॉबी जॉर्ज को। 30 अगस्त 2003 को पेरिस में 6.70 मीटर लंबी छलांग लगाकर नौवीं विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता। इन्हें 2004 का राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला। क्वेश्चन नंबर 16 है, एक टेस्ट पारी में सभी 10 विकेट लेने वाला प्रथम गेंदबाज कौन है? Who is the first bowler to take all 10 wickets in a test run innings? तो दोस्तों सबसे पहला है जिम लेकर। कौन है? जिम लेकर। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, जिम लेकर, जो इंग्लैंड के थे और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 1956 में मैनचेस्टर में एक टेस्ट पारी में सभी 10 विकेट लेने वाले प्रथम गेंदबाज बने। और दूसरे कौन है? अनिल कुंबले। अगर भारत की प्रथम पूछा जाएगा तो एक टेस्ट पारी में 10 विकेट लेने वाला प्रथम गेंदबाज कौन है? तो अनिल कुंबले होगा। ठीक है, और तीसरे हैं एजाज पटेल। अनिल कुंबले ने 1999 में पाकिस्तान के खिलाफ दिल्ली में एक टेस्ट पारी में 10 विकेट जीते थे। और एजाज पटेल जो भारत में जन्मे न्यूजीलैंड के क्रिकेटर हैं, वो 2021 में भारत के खिलाफ मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में पहली ही पारी में एक टेस्ट पारी में सभी 10 विकेट लेने वाले प्रथम गेंदबाज बने थे। तो प्रथम है जिम लेकर, द्वितीय है अनिल कुंबले, और भारत के हैं प्रथम अनिल कुंबले, और तीसरे हैं एजाज पटेल। क्वेश्चन नंबर 17 है, किसी खिलाड़ी के जोड़ों में या संपूर्ण शरीर में दर्द हो रहा हो तो कौन सा उपचार अच्छा होगा? तो दोस्तों इसके लिए हम स्टीम बॉथ देते हैं, यानी कि भाप स्नान। क्या देते हैं? स्टीम बॉथ यानी कि भाप स्नान दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर 18 है, धमनी के अंदर पाए जाने वाले रुधिर का रंग कैसा होता है? तो दोस्तों आप जानते हैं जो दो वाहिनियां होती है, एक धमनी यानी कि आर्टरी और एक सीरा यानी कि वेंस। वेंस जो है होता है, सीराएं जो है हमारे समस्त शरीर से अशुद्ध रक्त लेकर के हृदय के दाएं भाग दाएं अलिंद में लाती है। और धमनियां जो होती हैं शरीर हृदय बाएं अलिंद से बाएं निलय से शुद्ध रक्त लेकर के शरीर के समस्त भागों में पहुंचाती है। तो धमनियों में शुद्ध रक्त बहता है इसलिए इसका रंग लाल होता है, और शिराओं में अशुद्ध रक्त बहता है इसलिए उसका रंग नीला होता है।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, हॉकी खेल में कितने निर्णायक होते हैं? How many umpires are there in hockey? तो दोस्तों हॉकी में दो अंपायर होते हैं। कितने अंपायर होते हैं? दो अंपायर होते हैं और दो अंपायर और दो टाइम कीपर होते हैं। प्रत्येक अंपायर अपने पाले में खेल का निरीक्षण करता है। क्वेश्चन नंबर बीस है, कौन सा विषाणु जनित रोग नहीं है? दोस्तों यहाँ पे एक एक करके देखना है। चेचक जो है, जिसे हम स्मॉल पॉक्स कहते हैं, यह विषाणु जनित यानी वायरस जनित रोग है जो वेरियोला वायरस द्वारा फैलता है। खसरा जो है ये भी वायरस जनित रोग है, खसरा जो टोंगा वायरस के द्वारा फैलता है। यहाँ पे आपका इन्फ्लुएंजा जो है ये भी वायरस द्वारा फैलने वाला रोग है, जिसको हम प्रतिश्याम या श्लेष्मा ज्वर कहते हैं, जो मिक्सो या आर्थोमिक्सोविरिडे वायरस से फैलता है। एड्स आप जान ही रहे हैं, एच I V virus से फैलता है। रेबीज जिसे हम हाइड्रोफोबिया कहते हैं, जो कुत्ते या पागल जानवरों या संक्रमित स्तनधारियों के काटने से फैलता है, इसे हम रेबीज को अलग रोग, अलग अलर्क रोग भी कहते हैं। ये रेहेब्डो वायरस के द्वारा फैलता है। ठीक है, अब पोलियो जो है यह पोलियो अरण्य पिकोरना वायरस के द्वारा फैलता है, ये भी वायरस द्वारा हो। यहाँ पे वायरस द्वारा फैलने वाला रोग कौन नहीं है? तो आपका ऑप्शन नंबर बी क्षय रोग और अतिसार यानी ट्यूबरकुलोसिस और डायरिया नहीं है, ये बैक्टीरिया से फैलने वाला रोग है। ट्यूबरकुलोसिस टीबी जिसे हम क्षय रोग भी कहते हैं, यह माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरिया से फैलता है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, भारत प्राचीन शारीरिक गतिविधियों में शामिल नहीं है। Which of the following is not include in ancient physical activities? दोस्तों तलवारबाजी, रथ दौड़, मुक्केबाजी ये प्रारंभ से ही प्राचीन सारी गतिविधियों में शामिल रहा है, लेकिन जो फायरिंग है वह शामिल नहीं रहा, बाद में शामिल हुआ। ठीक है, फायरिंग यानी फेंसिंग, फेंसिंग नहीं दोस्तों, फेंसिंग तो तलवारबाजी को कहते हैं। ठीक है, तो तलवारबाजी, रथ दौड़, मुक्केबाजी ये तीनों प्राचीन समय से ही शामिल रहे हैं। फायरिंग जो है वो प्राचीन समय से शामिल नहीं रहा है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, बैडमिंटन रैकेट की लंबाई इससे अधिक नहीं होनी चाहिए। The length of badminton racket should not exceed. तो दोस्तों बैडमिंटन रैकेट की लंबाई अड़सठ सेंटीमीटर होती है, तो अड़सठ सेंटीमीटर में कितना मिलीमीटर हो जाएगा? छः सौ अस्सी मिलीमीटर। यहाँ पे छः सौ अस्सी मिलीमीटर यानी कि अड़सठ सेंटीमीटर से अधिक नहीं होना चाहिए बैडमिंटन के रैकेट की लंबाई।
क्वेश्चन नंबर तेईस है कि निम्न में से किस तकनीक में कार्य और पूर्व स्थिति बहाल होने के लिए निर्धारित चरणों पर बल दिया जाता है? तो in which of the following technique the work and recovery phase are timed at fix intervals. दोस्तों ये आपका सबको पता है, मध्यांतर प्रशिक्षण इंटरवल ट्रेनिंग मेथड में ऐसा होता है। रेस्ट दिया जाता है, जैसे कि हमारा हार्ट रेट 180 पर पहुंचता है, रोक दिया जाता है, उसके बाद रिकवरी दिया जाता है और फिर अधूरी इनकम्प्लीट रिकवरी के आधार पर जैसे ही हमारा हार्ट रेट 120 140 पर पहुंचता है, पुनः हम ट्रेनिंग को स्टार्ट कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, डेकाथलॉन में होते हैं। डेकाथलॉन कॉन्सिस्ट ऑफ। तो दोस्तों डेकाथलॉन प्रतियोगिता जो है वह पुरुषों के लिए होता है, जिसमें से दो दिनों में संपन्न होती है। कुल दस इवेंट्स होते हैं, जिसमें चार ट्रैक और छः फील्ड इवेंट होता है। तो चार ट्रैक एंड छः फील्ड इवेंट यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। इसके बारे में डिटेल में जानने के लिए थ्योरी सेशन जरूर देखिए, एथलेटिक्स वाले Playlist में जाइए। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, आधुनिक पेंटाथलॉन खेलों में निम्न में से किस खेल को सम्मिलित किया गया है? तो which are the following sports include in the modern pentathlon games. दोस्तों मॉडर्न पेंटाथलॉन में आपको शामिल किया गया है तैराकी को। किसको शामिल किया गया है? तैराकी को। आधुनिक पेंटाथलॉन, पेंटाथलॉन का मतलब होता है ये मिक्स्ड है, महिला पुरुष दोनों के लिए होता है। एक दिन में संपन्न होता है, पांच इवेंट होते हैं। पेंटा मतलब पांच, थलान मतलब पत्तियां, पांच पत्तियां। और ये पांच इवेंट्स क्रम से होते हैं, जैसे कि तलवारबाजी यानी फेंसिंग, तैराकी free style, horse jumping and निशानेबाजी एंड क्रॉस कंट्री दौड़। मैंने इसका ट्रिक बनाया हुआ है। तलवार ने तैराकी फ्री स्टाइल में घोड़ा पे चढ़कर निशाना लगाते हुए क्रॉस कंट्री दौड़ा। तो दोस्तों आप डेकाथलॉन, हेप्टाथलॉन, पेंटाथलॉन, ट्राइथलॉन चारों के बारे में डिटेल में जानने के लिए आप एथलेटिक्स वाले Playlist में जाइए और कंबाइंड इवेंट को जरूर देखिए। एंड प्राचीन पेंटाथलॉन में आपका दौड़, लंबी कूद, चक्का फेंक, कुश्ती, भाला फेंक शामिल था। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, ए सी ई का संबंध है। तो दोस्तों ए सी ई का संबंध लॉन टेनिस से है। किससे है? लॉन टेनिस से। अन्य शब्द लॉन टेनिस जैसे advantage, backhand drive, chip shot, smash, foot fault, double fault, single strike आदि।
क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, खेल कूद की चोटों के पुनर्वास में निम्न में से किस विधि का प्रयोग किया जाता है? Which of the following method is used in rehabilitation of sports injuries. तो दोस्तों आप जानते हैं कि जो रिहेबिलिटेशन होता है, पुनर्वास यानी कि पुनः पहले वाले स्थिति में आ जाना, उसको पुनर्वास कहते हैं। इसमें तीन विधियां होती हैं, एक मनोवैज्ञानिक प्रशिक्षण विधि, करेक्टिव एक्सरसाइज एंड फिजियोथेरेपी, चिकित्सा विधि। ठीक है, तो यहाँ पे चिकित्सा विधि यानी फिजियोथेरेपी दिया नहीं है, मनोवैज्ञानिक प्रशिक्षण दिया नहीं है, केवल क्या दिया है, संशोधित व्यायाम यानी करेक्टिव एक्सरसाइज। तो मॉडिफाइड व्यायाम एक्सरसाइज यानी संशोधित व्यायाम यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, खेलों में पुनर्वास का प्रयोग, पुनर्वास क्या प्रयोग करने से होता है? तो what is the rehabilitation method use in sports. दोस्तों पुनर्वास रिहेबिलिटेशन के बारे में जानना है तो आप स्पोर्ट्स मेडिसिन की Playlist में जाइए, वहाँ डिटेल में अच्छे से बताया गया है थ्योरी सेशन में। तो तीन विधियाँ होती हैं, करेक्टिव एक्सरसाइज, मनोवैज्ञानिक प्रशिक्षण, फिजियोथेरेपी। तो यहाँ पे आ, कोई नहीं दिया है, करेक्टिव एक्सरसाइज दिया है, तो करेक्टिव एक्सरसाइज आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, पहले एक प्रसिद्ध खिलाड़ी था। तो दोस्तों ये फुटबॉल का प्रसिद्ध खिलाड़ी था पहले। पहले जो है ब्राजील का था। अन्य फुटबॉल खिलाड़ियों में मैराडोना अर्जेंटीना का, रोनाल्डो ब्राजील का, डेविड बेकहम इंग्लैंड का, लियोनेल मेसी अर्जेंटीना का, जिंदान फ्रांस का। क्वेश्चन नंबर तीस है, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से कितनी ऊष्मांक यानी कैलोरी प्राप्त होती है? तो दोस्तों आपको पता है एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट एंड प्रोटीन से 4.1 कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है एंड वसा से 9.1 कैलोरी। यहाँ पे 4 आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगर 4.1 दिया रहेगा तो 4.1 आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, शिफ्टिंग किसका, शिफ्टिंग का संबंध किससे है? तो दोस्तों शिफ्टिंग जो है बास्केटबॉल से संबंधित है। ठीक है, शिफ्ट करके टोकरी में जा, डाला डाला जाता है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, क्वाशियोरकर किस रोग, किस तत्व की कमी से होता है? दोस्तों क्वाशियोरकर एंड मरास्मस दोनों रोग प्रोटीन की कमी से होता है। किसकी कमी से? प्रोटीन की कमी से। जैसा कि आप जानते हैं कार्य के आधार पर हमारे पोषक तत्वों को तीन भागों में बांटा गया है। पहला ऊर्जा प्रदान करने वाले, जिसमें कार्बोहाइड्रेट और वसा आता है। दूसरा शरीर का निर्माण करने वाले, उसमें हमारा प्रोटीन आता है। और तीसरा शरीर की रक्षा करने वाले रोगों से, तो वो होता है हमारा विटामिन्स एंड मिनरल्स यानी खनिज लवण।
क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, मांसपेशियों को सुदृढ़ व सुडौल रखने के लिए सबसे महत्वपूर्ण कारक है। The most important factor for keeping muscles strong and fit is. तो दोस्तों डेली बेसिस पर हम एक्सरसाइज करेंगे, अच्छा भोजन करेंगे, प्रॉपर रेस्ट लेंगे, ये तीनों चीज़ें एक्सरसाइज, फूड एंड रेस्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा option number D. Question number चौंतीस है, मोच के तुरंत उपचार के लिए कौन सी विधि प्रयुक्त की जाती है? Which method is used for instant treatment for of sprain. तो दोस्तों एथलेटिक प्रकार की चोटों के लिए तुरंत उपचार के लिए आर आई सी ई पद्धति का प्रयोग किया जाता है। कौन सी पद्धति का? आर आई सी ई प्राथमिक उपचार का प्रयोग किया जाता है। इसमें से पहला आता है आपका आर से होता है रेस्ट, और आई से होता है आई से यानी बर्फ का प्रयोग करना, सी से कंप्रेशन यानी दबाव लाना, ई से इलिवेशन यानी हृदय की ऊंचाई से ऊपर उठाना। या फिर तुरंत उपचार हम क्या करेंगे? क्रायोथेरेपी यानी कि बर्फ लगाएंगे। ठीक है, क्रायोथेरेपी आपका राइट आंसर होगा। ठंडी चिकित्सा को हम क्रायोथेरेपी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, फुटबॉल में विरोधी टीम को प्रत्यक्ष किक कब नहीं दी जाती? When is a direct kick not given to the opponent team in football. तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अनजाने में बॉल हाथ से छू जाएगा तो उसमें प्रत्यक्ष किक यानी डायरेक्ट किक नहीं देंगे। ठीक है, अब कब देंगे? विरोधी को धक्का देने पर, जानबूझकर विरोधी को गिराने पर, ठीक है, एंड विरोधी के ऊपर कूदने पर, इन सभी स्थितियों में प्रत्यक्ष किक यानी डायरेक्ट किक दिया जाएगा, लेकिन अनजाने में बॉल हाथ से छू जाएगा तो नहीं दिया जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, यदि कोई खिलाड़ी चलता है तो चलते समय हाथों में और पैरों में होने वाली जो क्रिया होती है कौन सी गति होती है? If a player walk then which type of motion occurs in the action of hands and leg while walking. तो दोस्तों वाइल वॉकिंग यानी चलते समय जो है हमारा हाथ पैर में क्या होता है? फ्लेक्शन एक्सटेंशन मूवमेंट होता है, यानी कि कोण बढ़ना कोण घटना, यानी कौन सी गति हो रही है? कोणीय गति। यहाँ पे एंगुलर मोशन आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, एरोबिक सहन शक्ति वाले व्यायामों में आवश्यक है। Which of the following is required in aerobic endurance exercise. तो आपको पता है ऑक्सीजन की उपस्थिति में जो क्रिया होता है उसे हम एरोबिक एक्सरसाइज कहते हैं, तो ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है और अनएरोबिक में ऑक्सीजन की अनुपस्थिति होता है। एरोबिक जो है सहनशीलता वाले खेलों में लंबी समय की क्रियाएं होती हैं और जो अनएरोबिक होता है वो त्वरित गति की हाई इंटेंसिटी यानी अधिक तीव्रता की क्रियाएं होती हैं, जैसे सौ मीटर दौड़ और वेट लिफ्टिंग, ये सभी आपको अनएरोबिक में हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, ऑल इंग्लैंड बैडमिंटन प्रतियोगिता जीतने वाला प्रथम भारतीय खिलाड़ी कौन है? Who is the first Indian player to win the All England badminton championship? तो दोस्तों आप सबको ये पता है, कई बार रिपीट हुआ है, ये हैं आपके प्रकाश पादुकोण। प्रकाश पादुकोण जो आपके ऑल इंग्लैंड बैडमिंटन चैंपियनशिप जीतने वाले प्रथम भारतीय खिलाड़ी हैं। 1980 में इस चैंपियन का एकल खिताब इन्होंने जीता था 1980 में। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, स्टीएप्सिन या लाइपेज वसा को ग्लिसरीन के रूप में कहाँ पर परिवर्तित किया जाता है? तो दोस्तों स्टीएप्सिन को लाइपेज को ही जो अग्नाशय से एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन एंजाइम स्रावित होता है, जिसमें से एमाइलेज जो है कार्बोहाइड्रेट का को ग्लूकोज में बदलता है, लाइपेज जो है कार्बोहाइड्रेट को वसा में बदलता है, ट्रिप्सिन जो है प्रोटीन यानी पेप्टोन को पॉलीपेप्टाइड यानी कि और अमीनो एसिड में बदलता है। तो ये बदलता कहाँ पे है? जैसा कि आप जानते हैं छोटी आंत का जो पहला भाग डोडिनम होता है वहाँ पे हमारा पित्ताशय नली और अग्नाशय नली दोनों जुड़ा रहता है, यानी कि आकर के कहाँ मिलते हैं? छोटी आंत में। और छोटी आंत में ही भोजन को वसा जो स्टीएसिन या लाइपेज होता है वह वसा को ग्लिसरीन या फैटी एसिड में बदलता है। यहाँ पे छोटी आंत यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन आपका राइट आंसर हो जाएगा, स्मॉल इंटेस्टाइन। सॉरी दोस्तों यहाँ पे मैंने गलत लगा दिया, स्मॉल इंटेस्टाइन छोटी आंत। क्वेश्चन जैसे कि दोस्तों आप जानते हैं कि जो हमारा आमाशय होता है उसमें तीन एंजाइम होता है, pepsin, rennin, gastric lipase. Pepsin जो होता है वो आपका प्रोटीन को अमीनो एसिड में बदलता है, रेनिन दूध को कैसीन में बदलता है, दूध का पाचन करता है, और गैस्ट्रिक लाइपेज जो होता है वो आपका वसा को फैटी एसिड में बदलता है। तो याद रखिएगा गैस्ट्रिक लाइपेज आमाशय में स्रावित होता है और स्टीएप्सिन जो लाइपेज होता है वो आपका अग्नाशय से स्रावित होता है, लेकिन जाके पाचन कहाँ पे करता है? छोटी आंत में। ठीक है, तो जो हमारा भोजन होता है वो हमारा आमाशय में चार घंटे तक ही रहता है। उसके बाद इस, इसके बीच में चार घंटों तक आमाशय में मंथन और क्रमाकुंचन गतियाँ प्रारंभ होती है। इस प्रकार का भोजन जो है फिर उसके बाद छोटी आंत में पहुंचता है। क्वेश्चन नंबर चालीस है आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन, भारत में शारीरिक शिक्षा को किसने शुरू किया था?
Who started physical education in India? तो आपको पता है इंडिया में शारीरिक शिक्षा का पितामह किसे कहा जाता है? एच सी बक को। इन्होंने ही Y M C A college of physical education 1920 में चेन्नई मद्रास में खोला, जिसमें शारीरिक शिक्षा का प्रशिक्षण दिया जाता था और शारीरिक शिक्षा को उच्च शिक्षा में इस संस्थान ने बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया और नेतृत्व प्रदान किया। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में चालीस क्वेश्चन। I hope कि आपको सभी क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं और डेली बेसिस पर आप सभी प्रैक्टिस कर रहे हैं और अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए जिससे अन्य लोगों तक वीडियो पहुंच सके। जिस भी क्वेश्चन में डाउट होगा या कुछ गलती होगा जरूर कमेंट में बताइए, और गलतियों को हम लोग मिलकर ही सुधारेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।